ऐसा कौन सा जीव है जिसकी पांच आंखें होती हैं?
मधुमक्खी।
हम्म?
मधुमक्खी।
मधुमक्खी को पांच आंखें होती। कौन से प्रधानमंत्री की तीन पत्नियां हैं?
खान अब्दुल गफ्फार।
आ?
खान अब्दुल गफ्फार।
खान अब्दुल गफ्फार।
हाँ।
भारत का स्वर्ग किसे कहा जाता है?
जम्मू कश्मीर।
जम्मू कश्मीर। देख लीजिए, हिंदी बोलने वाले रोबोट का नाम क्या है?
रेशमा।
आ?
रेशमा।
रेशमा। देख लीजिए, जो भाषा होती है, भाषाएं होती है, उसमें कौन कौन से भाषा में कितने लेटर होते हैं?
हिंदी भाषा बावन, अंग्रेजी भाषा
कस कस के बोलिए।
कस के बोल दीजिए जरा।
हिंदी भाषा बावन, अंग्रेजी भाषा छब्बीस, संस्कृत भाषा चवालीस, उर्दू छत्तीस, फारसी भाषा इकतीस, चीनी भाषा दस और चार, जर्मन उनतीस, फ्रेंच भाषा पच्चीस, इटालियन स्पेनी भाषा सत्ताईस, उनतीस, लैटिन भाषा बाईस, तुर्की भाषा अट्ठाईस, यूनानी भाषा छत्तीस।
जी
वाह, कभी आइए हमारे बिहार में, आपको लगेगा कि, कि आप किसी राज्य में हैं और यहाँ का बच्चा बच्चा जो है वो एक बिहारी एक हजार नहीं एक लाखों पे भारी है। ये हमारे साथ जो सामने जो बैठा हुआ है, क्या नाम है?
मोहम्मद ईशान।
मोहम्मद ईशान जो है ना, वो गूगल से भी तेज, कंप्यूटर से भी तेज जो है वो जवाब दे देता है। क्या सही है? अब आप दे देता है फटाफट।
हाँ।
हाँ?
हाँ।
कुछ भी पूछेंगे जवाब दे दीजिएगा। कहाँ तक पढ़ लिए आप? किस क्लास तक पढ़ते हैं? किस क्लास में है?
कोई क्लास में नहीं।
कोई क्लास में नहीं। देख लीजिए, जवाब है कि कोई क्लास में नहीं, और कोई क्लास में नहीं है इसलिए सारा कुछ जो है वो जवाब जो है फटाफट दे देता है। क्या फटाफट दे दीजिएगा? चलिए, सबसे पहला मेरा सवाल है आपसे कि कुरकुरे के पैकेट में कौन सा गैस जो है वो पैक होता है?
नाइट्रोजन।
देख लीजिए, नाइट्रोजन। जो बच्चे लोग कुरकुरे खाते हैं उन्हें ये पता नहीं है, लेकिन ये बच्चा जो है, इस बच्चे को पता है। कभी कुरकुरे खाए हैं?
हाँ।
खाए हैं। चलिए, खाए हैं, कुरकुरे खाए भी हैं। और सबसे बड़ा बात है कि इनके पिताजी हमारे साथ बैठे हुए हैं। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम मोहम्मद जावेद हुआ।
हाँ। हम्म।
जी, ये बच्चा मेरा है और मैं इसको दो ही साल की उम्र से इसको अपने हिसाब से पढ़ाने का तरीका एक हम मेरे दिमाग में आया, सेट हुआ कि मैं इस तरीके से बच्चा को अगर पढ़ाऊँगा तो ये बच्चा आगे चल के बहुत अच्छा करेगा। तब से मैं अपने दिमाग पर थोड़ा ध्यान दे करके अपना काम निकाल करके टाइम निकाल करके एक घंटा और इस बच्चे को पढ़ाते हैं।
आ, आप कहाँ तक पढ़े हैं?
हम तीसरे तक के पढ़े हुए हैं, मात्र तीसरे तक के।
मात्र तीसरे तक। आ, क्या करते हैं आप?
हम गाड़ी का मैकेनिक हैं।
देख लीजिए, ये बहुत बड़ी बात है कि ये कोई अधिकारी नहीं है, ये कोई बड़ा बिजनेसमैन नहीं है, ये एक मैकेनिक है और तीसरी कक्षा तक ही इनकी पढ़ाई हुई है। और इनका जो बच्चा है, पांच साल का बच्चा जो है, आज जो है वो कंप्यूटर से भी तेज जो है, हम कह लें कि, कि जवाब देता है। क्या कुछ भी पूछेंगे जवाब दे दोगे?
हाँ।
पक्का? आ?
हम्म।
आ, जो भाषा होती है, भाषाएं होती है, उसमें कौन कौन से भाषा में कितने लेटर होते हैं?
हिंदी भाषा बावन अंग्रेज़ी
कस कस के बोलिए।
कस के बोल दीजिए जरा।
भाषा हिंदी भाषा बावन अंग्रेज़ी भाषा छब्बीस संस्कृत भाषा चवालीस उर्दू सैंतीस फारसी भाषा इकतीस चीनी भाषा दस सौ चार जर्मन उनतीस फ्रेंच भाषा पच्चीस इटालियन स्पेनी भाषा सत्ताईस उनतीस लैटिन भाषा बाईस तुर्की भाषा अट्ठाईस यूनानी भाषा छत्तीस।
जी हो गया।
वाह, वेरी वेरी गुड। अच्छा एक चीज आप बताइए, विश्व में, ठीक है, पहली जो घड़ी है वो कहाँ बनी थी?
इंग्लैंड में।
देख लीजिए, विश्व में सबसे पहला घड़ी इंग्लैंड में बना था। तो ये खून की नदी किसे कहा जाता है?
लोहित नदी।
लोहित नदी को। तिरंगे पर अशोक चक्र किसने लगवाया था?
Doctor Bhimrao Ambedkar.
Doctor
Bhimrao Ambedkar.
Doctor Bhimrao Ambedkar ने। आ, भारत का स्वर्ग, भारत का स्वर्ग किसे कहा जाता है?
जम्मू कश्मीर।
जम्मू कश्मीर। देख लीजिए ये कुर्सी जो है ये कौन कौन बनेगा करोड़पति का नहीं है। अगर ये कौन बनेगा करोड़पति का होता तो शायद यह बच्चा अभी तक करोड़ों जीत चुका होता। क्या वैसे आ, पिताजी भी हैं, पापा पढ़ाते हैं कि मारते हैं?
रहते हैं।
पढ़ाते हैं, मारते नहीं हैं, डांटते नहीं है कभी? मम्मी भी पढ़ाती है?
नहीं।
नहीं पढ़ाती है मम्मी? मम्मी क्या करती है?
वो घर में काम करते हैं।
चलिए अच्छा, ऐसा कौन सा जीव है जिसकी पांच आंखें होती हैं?
मधुमक्खी।
हम्म?
मधुमक्खी।
मधुमक्खी को पांच आंखें होती है?
हाँ।
कौन बताया आपको?
इसमें पड़े हुए हैं।
अच्छा, पढ़े हुए हैं, यूट्यूब से पढ़ लेते हैं। हाँ, कॉपी में से पढ़ लेते हैं।
यूट्यूब से नहीं कॉपी में से। हाँ।
अरे वाह, देख लीजिए कॉपी में ये लिखे हुए हैं और जिसको ये पढ़ लेते हैं। क्या कौन से प्रधानमंत्री, कौन से प्रधानमंत्री की तीन पत्नियां हैं?
खान अब्दुल गफ्फार।
हाँ, खान अब्दुल गफ्फार।
खान अब्दुल गफ्फार। हाँ।
खान अब्दुल गफ्फार की तीन पत्नियां हैं। बहुत सुंदर जवाब है। विश्व में सबसे सस्ता ऊन
हाँ।
ऑस्ट्रेलिया।
आ?
हॉस्टल।
क्या?
हॉस्टल में।
ऑस्ट्रेलिया में।
ऑस्ट्रेलिया। चलिए, सूरज सबसे पहले कहाँ उदय होता है, कहाँ उगता है सूरज? सबसे पहले कहाँ उगता है?
न्यूजीलैंड।
न्यूजीलैंड में उगता है। आ, भारत का कौन सा राज्य सबसे गरीब है?
बिहार।
सबसे ज्यादा बिहार है। देख लीजिए, ये सवाल पूछने का हमारा ये तात्पर्य था कि, कि आज ये गरीब है और उस गरीबी में आज यह पांच साल का जो बच्चा है आज डट के जवाब दे रहा है, डट के सामना कर रहा है। क्या क्या बनेंगे आप?
जज।
जज बनेंगे। क्यों जज बनेंगे?
लोग सबकी सेवा करेंगे।
लोगों सबकी सेवा करने के लिए। आपको लगता है कि इस बिहार भारत के सबसे गरीब राज्य में आप हैं और आप यहाँ से जज बन जाएंगे? आपके पिताजी भी गरीब हैं।
लगता है? नहीं लगता है? फिर फिर भी पढ़ाई करेंगे?
फिर हम पढ़ाई करेंगे।
हाँ।
देख लीजिए, नहीं लगता है फिर भी पढ़ाई करेंगे। जब मनुष्य की एक आंख का वजन जो है वो कितना होता है?
आठ ग्राम।
आंख का वजन आठ ग्राम।
हाँ।
क्या आपके आंख का वजन कितना है?
आठ ग्राम।
आठ ग्राम। देख लीजिए कि हिंदी बोलने वाले रोबोट का नाम क्या है?
रेशमा।
हाँ?
रेशमा।
रेशमा। देख लीजिए, फटाफट कह लें तो जवाब दे रहा, पूछा जा रहा है उसे बखूबी ये जो है इसका जवाब देता है। मन किस देश में, किस देश में पांच सूरज दिखाई देते हैं?
न्यूजीलैंड।
पांच सूरज दिखाई देते हैं चीन में।
चीन में दिखाई देता है। चलिए।
कहाँ दिखाई देते हैं?
चीन।
चीन में। देखिए कुछ जगहों पे अटक गया है क्योंकि रात काफी हो गई है, नींद भी इसे आ रही है। और सबसे बड़ी बात है, बहुत दिलचस्प बात है कि लगभग हम कह लें एक साढ़े ग्यारह बज चुके हैं और ये लड़का जो है अभी हमारा जवाब दे रहा है। समझ सकते हैं कि, कि लड़के में कितनी टैलेंट है, कितनी इसमें अपनी क्षमता है, कितनी इसमें अपनी दक्षता है। और उसके बावजूद भी इनके गार्जियन जो है वो तीसरी कक्षा के छात्र रह चुके हैं, तीसरी तक ही पढ़ाई कर किए हैं।
जी जी।
क्या बना आप अपने बच्चे को क्या बनाना चाह रहे हैं?
हम इस बच्चे को अभी पढ़ा रहे हैं, मेरा लक्ष्य कुछ नहीं है, देख रहे हैं ये बच्चा पढ़ के कहाँ तक जाता है। इसका ख्वाहिश है कि हम जज बने, लेकिन पढ़ाई इसका जिस टाइप से होगा उसी टाइप से। हम तो एक गरीब आदमी है, सरकार की तरफ से कोई मदद मिले इसका आग्रह करते हैं हम सरकार से कि कोई मदद हो तो मदद किया जाए ताकि इस बच्चे को अच्छे जगह हम सेटल करके बिहार के नाम रोशन करें।
बिल्कुल देख लीजिए, बिहार का है, मैं आपको एक चीज और याद दिला दूं कि बिहार का एक बच्चा था सोनू, जो आज जो है वो बेहतर स्कूल में पढ़ाई कर रहा है और वो आईपीएस बनना चाहता था और ऊपर वाले चाहेंगे तो वो आईपीएस भी बनेगा क्योंकि उसमें वो टैलेंट थी। वही टैलेंट जो है आज हमें इस बच्चे में दिखाई दे रहा है। क्या सरकार इस बच्चे पर ध्यान देगी या नहीं देगी, ये तो खैर बात की बात है, लेकिन आप लोग इस बच्चे को क्या मदद, अगर कोई बच्चा को अगर मदद करना चाहे तो कैसे करेगा?
हाँ हाँ तो कोई कोई का स्कैनर के, के ज़रिए करेगा, कॉन्टैक्ट करके कर सकता है, किसी भी माध्यम से कर सकता है।
आप अपना नंबर लोगों को बताएंगे, बताइए, लोगों को बताइए आप लोग।
जी। मेरा नंबर है नाइन डबल जीरो इकसठ इकहत्तर एक तिरासी। ना नाइन डबल जीरो इकसठ इकहत्तर एक तिरासी।
एक बार और बताइए,
तुम बता दो,
आप अपने से बताओ,
कस कस के बता दीजिए,
नाइन डबल जीरो इकसठ इकहत्तर एक तिरासी।
धीरे धीरे।
फिर से बताइए धीरे धीरे।
नाइन डबल जीरो इकसठ इकहत्तर एक तिरासी।
चलिए, बहुत बड़ी बहुत बढ़िया। आप लोगों को अगर लगता है कि, कि ये बच्चे में टैलेंट है, ये बच्चे में क्षमता है, तो आप लोग भी मदद कीजिए। आपके एक मदद से यह बच्चा का जो सपना है वो पूरा होगा। और जब यह बच्चा जज बन के और जज के कुर्सी पे बैठेगा, देख लीजिए आज इस कुर्सी पे है, आज मैं तो पहले ही बता दिया कि, कि आज अगर यह कौन बनेगा करोड़पति के कुर्सी पे होता तो शायद आज करोड़ों रुपए ये जीत चुका होता।
लेकिन अ, खैर ये कोई करोड़पति का सीट नहीं है, ये एक टूटा-फूटा घर है और उसी घर पे हम बैठे हुए हैं। रहने के लिए भी रूम नहीं है, रूम तक नहीं है। क्या? हाँ?
जी बोलो बोलो जी।
हाँ।
चलिए खैर, चलते-चलते अ, कुछ सवाल और हम पूछेंगे बच्चे से।
दस अम्ब्रेला के नाम पूछ लीजिए।
आ, जी 10 पापा जो पूछ रहे हैं उसी का जवाब दीजिए आप।
दस अम्ब्रेला के नाम बता दीजिए।
Reverse umbrella, colourful umbrella, transparent umbrella, rainbow film umbrella, polka dot umbrella, painting umbrella, unicolor umbrella, themed umbrella, golf umbrella, umbrella, solar umbrella, tree food umbrella, carton umbrella, beach umbrella.
एगो राष्ट्रीय गीत गा दीजिए मेरे वतन के लोगों।
मेरे वतन के लोगों तुम खूब लगा लो नारा, ये शुभ दिन है हम सबका, लहरा लो तिरंगा प्यारा। पर मत भूलो सीमा पर वीरों ने प्राण गवाए, कुछ याद उन्हें भी कर लो जो लौट के घर न आए।
जी।
वाह! बहुत, बहुत, बहुत ही लाजवाब। आ, और कुछ सवाल है तो आप पूछिए।
हाँ काज और और बता दीजिए बेटा लेडी लेडी फिंगर माने क्या होता है?
हिंदी।
और कोकोडाइल माने?
मगरमच्छ।
कोकोनट माने?
नारियल।
रेडिश माने?
रेशमी।
हाँ।
मूली।
कैरेट माने?
गाजर।
कुकुम्बर माने?
खीरा।
ब्रिंजल माने?
बैगन।
रेड चिल्ली माने?
लाल मिर्च।
कुछ भी पूछिए सर ये बता देगा।
देख लीजिए ये 5 साल का बच्चा है और आपका आशीर्वाद, आपका प्यार, आपका दुलार अगर इसे मिलेगा तो निश्चित तौर पे इस बच्चे का जो है वो सपना पूरा होगा। तो बस इस तरीके अ, इस ऐसे बच-, बच्चों के लिए हम भी आपसे आग्रह करेंगे कि, कि आप भी आगे आइए और मदद कीजिए, जिससे आप लोग के सहयोग से यह बच्चा जो है यह अपने मुकाम को हासिल करे। अ, इसी तरीके के वीडियोज को अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक पे अगर आप देख रहे हैं तो लाइक कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे आपकी और हमारी जो है मुलाकात जो है वो तो हो ही जाती है। तब तक के लिए बने रहें। जय हिंद, जय बिहार।